जी है मांकाल आप सब्सक्राइब स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल एक्स्ट्रा नॉलीज इन हिंदी में मैं आज आप लोग यह पहुत इंपोर्टेंट वीडियो लेकिया हुआ है आज का जो मेरा वीडियो है बीएस है बीएस है पॉस्टिवर ट्रेट्मेंट 2788 जिसके कि फिजकल ट्रेट टेस्ट बहुत जल्दी कंप्लीट हुए और अभी आप लोग का अपने रिटें एक्जाम भी कंप्लीट करा लिए गया है दो सिफ्टों में आप लोग का यहां पे एक्जाम हुआ काफी अच्छा एक्जामिनेशन पेपर था और काफी प्रवाइट कराईए यदि आप लोगने प्रिवेस में वीडियो नहीं देखे हैं पेपर से रिलेटेड जानकारी भी मैंने आप लोग को दी है तो आप लोग देख सकते हैं पूरी इंफोर्मेशन आप लोग को लग जाएगी इसके अलावाद जी हां क्या एक्सपेक्टे डाटा आप लोग को पता चल जाएगा कि क्या कट आफ रहेगी और क्या आप लोग का सेलेक्शन होने के कितने कितने चांस हैं और इससे भी इंपोर्टेंट चीज यहां पर यह है यदि आप लोग को जानकारी मिल जाए सर आंसर की कब आने वाली है रिजल्ट कब है और मैडिकल का प्रोसेस फाइनल जाइनिंग कब तक होगी यदि इन सब चीजों की जनकारी आप लोग को मिल जाए तो किसी भी प्रकार की टैंसन लेने की ज़रूरत नहीं है तो आज का मेरा वीडियो बहुत ही एक्जाम दिया है फर्स्ट शिफ्ट और सेकेंड शिफ्ट में इसकी रिटन एक्जाम की आंसर की कब तक आएगी देखिए जो इन्फोर्मेशन निकल के आ रही है दिसंबर लाज तक आप लोग की यहां पर आंसर की आ सकती है और आनी ही चाहिए इसके अलावा एक इंपोर से पहले पहले देखने को मिलेगा मेडिकल की जानकारिया आप लोग को पहले होनी चाहिए जीह आप लोग देख सकते है स्क्रीन पे मेडिकल कोंस्टेबल टेट्समेंन के जो मेडिकल होने वाले हैं वो 16 फरवरी जीहां फोला 16 फरवरी 2023 से 17 मार्च 2023 तक आप लोग के medical की date यहां पे fix की गई है विभाग में जो notice जारी किया था उस notice में इस date को mention किया गया है इस से उपर आप लोग के return exam की date थी जो की 4 दिसंबर 2022 थी 4 दिसंबर 2022 को आपका return exam ले लिया गया है और सबसे नीचे आप लोग देख सकते हैं medical की भी date दी गई है यानि कि 16 फरवरी 2023 से 17 मार्च 2023 तक आप लोग के यहां पे medical की date दी गई है तो किसी भी प्रकार की date में changes होने के chances नहीं है नहीं है नहीं है सब कुछ समय पे हो रहा है और जैसा BASF ने तैक किया है उसी समय पे ही आप लोग का सारा काम होने वाला है तो 16 फरवरी 2023 में आप लोग के यहां पे medical हैं तो आपको पता होना चाहिए जिहां date चानने की जरूरत नहीं है आपको पता होना चाहिए जब 16 फरवरी 2023 में आपके medical हैं तो जनवरी में ही आप लोग को यहां पे return exam का result देखने को मिल जाएगा जिहां एक month before आप लोग को return exam का result देखने को मिल जाएगा यानी की जनवरी second week में आप लोग के return exam आने के पूरे पूरे chances हैं जी हाँ विभाग में यही है कि समय से आप लोग के return exam का result दे दिया जाए और वो result आप लोग को जनवरी 2023 first second week में आप लोग को देखने को मिल जाएगा मिल जाएगा मिल जाएगा बिलकुल मिलेगा किसी भी प्रकार की tension में आप लोग मत रहिए इसके लावा exam paper कैसा था first second shift का कुछ questions बनाए है कुछ questions में आप लोग को आने वाले समय में प्रवाइट कराऊंगा attention free रहिए preparation करते रहिए जी हाँ और भी recruitment में preparation करते रहिए date की जानकारी मैंने आप लोग को दे दी है answer की बहुत दिसमबर लाश्ट में return exam के result आप लोग का जनवरी 2023 में और इसी प्रकार से आपके medical 16 फरवरी 2023 से 17 मार्च 2023 का होने वाले होने वाले होने वाले इसके अलाव भी कोई जनकारी लेनी है तो वीडियो के comment box में comment करके मुझसे पूछिए मैं आप लोग के पूरे जनकारी दूँगा लेकिन इसके अलावा आप लोग इस चीज को comment जरूर कीजिए आपने कितने questions सहीं किये हैं किस state से हैं किस state से हैं जिया इसकी जनकारी भी आप लोग जरूर दीजिए comment box में comment करके तो अभी मैं आप लोग जो विदा लेना चाहूँगा और जानत भी लेकूँगा यही चैनल